नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। हम कर रहे हैं हिंदी साहित्य का रीतिकाल और रीतिकाल के हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न कर रहे हैं। इन प्रश्नों को हमने हिंदी साहित्य एवं भाषा का वस्तुनिष्ठ इतिहास नामक पुस्तक से लिया है, जो कि पांडे बंधुओं की एक प्रसिद्ध किताब है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत से बच्चे ये किताब खरीदना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो इसीलिए मैंने इस बुक को आधार बनाया है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के लिए। तो आइए आज इसी के प्रश्न देखते हैं। हम रीतिबद्ध काव्य के कवि कर रहे थे, तो इन कवियों में अगर देखें तो सुरति मिश्र का महत्वपूर्ण स्थान है। सुरति मिश्र, इनकी जो रचना है अलंकार माला है, रस रतन माला है, रस सरस है, रस ग्राहक, चंद्रिका, नखशिख, काव्य सिद्धांत, रस रत्नाकर, भक्त विनोद, श्रृंगार सागर। ये किसकी रचनाएं हैं? सुरति मिश्र की ये प्रसिद्ध रचनाएं हैं। उसके बाद उदयनाथ कविंद्र की अगर बात करें तो रस चंद्रोदय, विनोद चंद्रिका और जोग लीला इनकी प्रमुख रचना है। इसके साथ देखें भिखारी दास ने सर्वप्रथम हिंदी काव्य परंपरा, भाषा, छंद, तुक आदि पर विचार किया है। यानी हिंदी की काव्य परंपरा जो है, जिसमें भाषा को शामिल किया जाता है, छंद को शामिल किया जाता है, तुक को शामिल किया जाता है, यहाँ पर सबसे पहले इन सभी पर अगर किसी ने ध्यान दिया तो वो भिखारी दास ने दिया है। उसके बाद है माखन ने हिंदी में सर्वप्रथम कुंभक, हरिमालिका, मदन मोहन, सूरस, तरल गति, सदागति, सुबल, परवा और गंधार नामक मात्रिक छंदों का निरूपण किया है। यानी ये कौन से छंद है? ये मात्रिक छंद है। हरिमालिका है, इसमें कुंभक है, मदन मोहन है, सूरस है, तरल गति, सदागति, सुबल, परवा और गंधार। इसका निरूपण किसने किया है? माखन ने किया है। उसके बाद अगर देखें हिंदी में रीति का अर्थ क्या है? काव्य रचना पद्धति, किंतु कहीं-कहीं इसे पंथ से भी अभिहित किया गया है, यानी कहीं-कहीं इसे मार्ग से भी जोड़ा गया है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर दिया गया है, सबसे पहले केशव दास को देखें तो ये क्या कहते हैं? समुझे बाला बालकन वर्णन पंथ अगाध, यानी ये अगाध पंथ है। चिंतामणि क्या कहते हैं? रीति सुभाषा कवित की वर्णत बुद्ध अनुसार। उसके बाद मतीराम जी कहते हैं सो विश्रब्ध नवोडयो वर्णत कवि रस रीति। भूषण क्या कहते हैं? सुकविन हूँ कछु कृपा समुझी कविन को पंथ। देव क्या कहते हैं? अपनी अपनी रीति के काव्य और कवि रीति।
इसके बाद सुरति मिश्र की अगर बात करें तो वर्णन मनरंजन जहाँ रीति अलौकिक होए, निपुण कर्म कवि को जू तिही काव्य कहत सब कोय। यहाँ पर जो इन्होंने बात की है कि काव्य रचना का जो पद्धति है, तरीका है, उसको क्या कहते हैं? कोई उसे रीति मानता है, कोई उसे पंथ मानता है, तो वो यहाँ पर उदाहरण दिए हैं। सोमनाथ क्या कहते हैं? छंद रीति मुझे मुझे नहीं बिन पिंगल के ज्ञान। उसके बाद भिखारी दास की जो पंक्तियाँ हैं, काव्य की रीति सीखी सुकीवन सुकविन सो, अरु कछु मुक्तक रीति लखी कहत न उल्लास, बंदन सुकविन के चरण अरु सुकवि के ग्रंथ, जाते कछु हाँ हूँ लो लहो कविताई को पंथ। उसके बाद दूल्हे थोड़े क्रम क्रम ते कहीं अलंकार की रीति। पद्माकर कहते हैं ताही को रति कहत है रस ग्रंथन की रीति। बेनी परवीन या रस अरु नव तरंग में नवरस रीति ही देखी, अति प्रसन्न ललन जी कीन्हे कीन्ही प्रीति बिसेखी। तो ये अपने अपने विचार इन्होंने दिए हैं। प्रताप शाही क्या मानते हैं कि कवित रीति कछु कहत है व्यंग अर्थ चित लाई। ये कौन कहता है? ये प्रताप शाही कह रहे हैं। तो इसके बाद अगर देखें डॉक्टर बच्चन की अगर बात करें तो डॉक्टर बच्चन ने क्या लिखा है? ये लिखा है कि रीति कवि कविता के सौदागर थे, देव ने सुकवि को कविता का सौदागर कहा है। जो बच्चन है वो क्या कहते हैं? कविता के सौदागर कहा है। किसको कहा है? रीति कवियों को उन्होंने कविता का सौदागर माना है। और किसने? बच्चन ने ऐसा माना है। उसके बाद आ जाते हैं रीति काव्य को यौवन की रमणीयता का काव्य भी कहा जाता है। यौवन की रमणीय रमणीयता क्योंकि प्रेम वर्णन इसमें अधिक किया गया है। उसके बाद अगर हम देखें रीति काव्य को नलिन विलोचन शर्मा ने क्या कहा है, ये मानते हैं कि रीतिकालीन काव्य की आलोचना पद्धति को भारतीय मनीषा का रासकालीन वर्गीकरण प्रेम कहा है। किसने कहा है ये? ये कहा है नलिन विलोचन शर्मा ने। उसके बाद बात करते हैं रीति सिद्ध कवियों की। ये जो हमने किए ये रीतिबद्ध काव्य है, इसके वीडियो पहले भी मैं करवा चुकी हूँ, उनका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अब जो हम करेंगे वो रीति सिद्ध कवियों के बारे में करेंगे। ये क्या कहते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी लाल को रसवादी माना है, जबकि डॉक्टर नगेंद्र इनको ध्वनिवादी मानते हैं। यानी आचार्य शुक्ल के अनुसार तो ये रस के प्रवर्त रस के रस रस को इन्होंने महत्व दिया है अपने काव्य में, रस पर आधारित इनका काव्य है, लेकिन डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं कि ये ध्वनिवादी हैं, यानी ध्वनि सिद्धांत के साथ जुड़े हुए हैं। उसके बाद श्री राधाचरण गोस्वामी ने बिहारी को पीयूष वर्षी मेघ की उपमा दी है। किसको दी है? बिहारी को दी है कि अमृत की वर्षा करने वाले मेघ कौन हैं?
बिहारी हैं। और ऐसा किसने कहा है? श्री राधा चरण गोस्वामी ने कहा है। किसके लिए कहा है? बिहारी के लिए कहा है। ये भी आप यहाँ पर ध्यान में रखें। बिहारी लाल के जीवन की अगर बात करें तो इसमें अगर देखें तो इनका जन्म पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी को हुआ और इनकी मृत्यु सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। जन्म इनका कहाँ है? गोविंदपुर में है। इनके पिता का नाम केशवदास है, गुरु इनके नरहरिदास है। और जिस संप्रदाय में दीक्षित हुए वो कौन सा संप्रदाय है? निम्बार्क संप्रदाय है। महाराज जयसिंह के ये आश्रय में रहकर इन्होंने अपने काव्य की रचना की है। बिहारी लाल की एक मात्र रचना है बिहारी सतसई, और इसमें छंद कौन सा है? दोहा छंद में लिखी हुई है। इसकी भाषा की अगर बात करें तो ब्रज भाषा का प्रयोग इन्होंने इसके लिए किया है। बिहारी की सतसई की प्रशंसा में किसी कवि ने ये पंक्तियाँ लिखी है, सतसैया के दोहरे जो नावक के तीर, देखन में छोटे लगे बेंधे सकल शरीर। कि ये तो तीर के और उस तीर के समान है जो देखने में तो छोटा लगता है लेकिन पूरा शरीर बेध डालता है। डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन क्या कहते हैं कि यूरोप में बिहारी सतसई के समकक्ष कोई रचना नहीं है। कई बार पंक्ति पूछ ली जाती है ये परिभाषा देकर कि किसकी पंक्तियां हैं, तो ये डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा है। किसके लिए कहा है? बिहारी सतसई के लिए कहा है। बिहारी सतसई पर हिंदी में 50 से अधिक टीका प्राप्त हैं, यानी 50 से ज़्यादा रचनाएं टीका के रूप में लिखी जा चुकी है। बिहारी लाल के पुत्र कृष्ण लाल कवि ने बिहारी सतसई की टीका सर्वप्रथम सवैया छंद में की और ब्रजभाषा ब्रजभाषा को अपनाया और सवैया छंद में पहली टीका उन्होंने लिखी। किसने लिखी? बिहारी के ही बेटे कृष्ण लाल कवि ने लिखी। अन्य टीकाकारों की अगर बात करें तो यहाँ पर कृष्ण लाल कवि हैं। कृष्ण लाल की जो टीका है प्रत्येक दोहे को उन्होंने सवैया में विवेचन किया है, सवैया छंद में लिखा है। उसके बाद दूसरी सुरति मिश्र ने लिखी है। इसमें जो टीका है उसका नाम क्या है? अमर चंद्रिका है। टीका का परिणयन दोहों में ही किया गया है। उसके बाद लल्लू लाल है, लाल चंद्रिका इनकी रचना है। प्रभुदयाल पांडे, प्रभुदयाल पांडे की टीका है अठारह सौ छियानवे में लिखी, आधुनिक खड़ी बोली में इसकी रचना की गई है। अंबिका दत्त व्यास की अगर बात करें तो बिहारी बिहार इनकी रचना है। दोहे के भाव का रोला छंद में इन्होंने पलवन किया है कि दोहा तो बिहारी की रचना में छंद प्रमुख छंद है दोहा, इसके भाव को आधार बनाया और इसको रोला छंद में इन्होंने इसको लिखा है। उसके बाद है पदम सिंह शर्मा, संजीवनी भाष्य ये इनकी रचना है और तुलनात्मक पद्धति में अर्थ निरूपण इन्होंने किया है। आनंदीलाल शर्मा की अगर बात करें तो इनकी रचना है फिरंगे सतसई, फारसी भाषा में इसको लिखा है।
जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है बिहारी रत्नाकर 1921 में लिखी गई है। हिंदी खड़ी बोली में सर्वश्रेष्ठ टीका मानी जाती है, जो कि जगन्नाथ दास की रचना है। तो ये रचनाएँ आपको थोड़ा ध्यान में रखनी है, क्योंकि कई बार पूछा जा सकता है। इसमें कृष्णलाल कवि की रचना ज़रूर ध्यान में रखें, क्योंकि ये पहली टीका है। इसके साथ साथ जगन्नाथ रत्नाकर की रचना को भी आप ध्यान में रखें, जिसका नाम है बिहारी रत्नाकर। बिहारी सतसई का अन्य भाषा में किया गया जो अनुवाद है उसको अगर देखें तो पंडित परमानंद ने किया है। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। और उसका क्या नाम है? श्रृंगार सप्तशती इसका नाम इन्होंने दिया है। उसके बाद मुंशी देवी प्रसाद प्रीतम की जो रचना है वो उर्दू भाषा में उसने लिखी है और इसका जो अनुवाद उर्दू भाषा में किया है और उनका नाम क्या दिया उसने? गुलदस्त बिहारी नाम दिया है। किसने? मुंशी देवी प्रसाद प्रीतम ने। बिहारी लाल के समस्त दोहों की संख्या 719 है, किंतु जगन्नाथ दास रत्नाकर ने इनके दोहों की संख्या 713 ही माना है। बिहारी सतसई का सर्वाधिक प्रभाव जिन कवियों पर पड़ा है उनकी अगर बात करें तो यहाँ पर देखें अमरूक अमरूक पर पड़ा है, संस्कृत भाषा में इन्होंने रचना की है और रचना का नाम क्या है? अमरूक शतक इनकी प्रसिद्ध रचना है। उसके बाद देखें हाल कवि पर भी इनका प्रभाव दिखाई देता है। उन्होंने प्राकृत भाषा में गाथा सप्तशती की रचना की है। गोवर्धनाचार्य की रचना संस्कृत भाषा में है और आर्य सप्तशती नाम से इसकी रचना इन्होंने की है। इसके बाद संस्कृत के आचार्य बलदेव उपाध्याय ने लिखा है, हाल गाथा के गोवर्धन आर्या के तथा बिहारी दोहा के बादशाह हैं। यानी जो हाल हैं, हाल कौन? हाल जो शालीवाहन के हैं, हाल कवि, वो तो गाथा के गोवर्धन है, यानी गाथा में अपना विशेष स्थान रखते हैं। जो हाल है वो गाथा में और जो कवि गोवर्धन है वो आर्या में, गोवर्धनाचार्य, इनकी रचना कौन सी है? आर्या सप्तशती। तो जो गोवर्धन है उनकी रचना आर्या तथा बिहारी के दो, बिहारी जो है वो किसके बादशाह है? वो दोहों के बादशाह है। ऐसा किसने माना है? बलदेव उपाध्याय ने माना है। यानी इन्होंने हाल की जो रचना है गाथा सप्तशती उसको विशेष महत्व दिया है, गोवर्धन की रचना आर्या को और बिहारी को दोहों का बादशाह माना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी के संदर्भ में जो बातें कही है महत्वपूर्ण है, पेपर में आ जाती हैं, इनको आप ध्यान से करें। ये क्या कहते हैं कि श्रृंगार रस के ग्रंथों की जितनी ख्याति और जितना मान बिहारी सतसई का हुआ उतना किसी और का नहीं। इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रतन माना जाता है, यानी इनके दोहे बहुत बहुमूल्य हैं, रतन के समान है। यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। यानी उस समय में जो प्रबंध काव्य लिखे गए उनको अगर हम बगीचा मान ले, वनस्थली मान ले तो मुक्तक जो बिहारी सतसई रचना है, ये उसमें एक गुलदस्ते के समान है। जिस कवि ने कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी, उतनी ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह क्षमता किसमें मिलती है? बिहारी में पूर्ण रूप से वर्तमान थी। यानी बिहारी में ये पूर्ण रूप से विद्यमान थी। क्यों? क्योंकि इनका कल्पना और भाषा दोनों पर अधिकार माना है। बिहारी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभावों के विधान में दिखाई पड़ता है। उसके बाद है बिहारी की कृति का मूल्य जो बहुत अधिक आंका गया है, उसे अधिकतर रचना की बारीकी या काव्यांगों के सूक्ष्म विन्यास की निपुणता की ओर ही मुख्यतः दृष्टि रखने वाले पारखियों के पक्ष से समझना चाहिए। उनके पक्षों से समझना चाहिए जो किसी हाथी दांत के टुकड़े पर महीन बेल बूटे देख घंटों वाह वाह किया करते हैं। पर जो हृदय के अंतस्थल पर मार्मिक प्रभाव चाहते हैं, किसी भाव की स्वच्छ निर्मल धारा में कुछ देर अपना मन मगन रखना चाहते हैं, उनका संतोष बिहारी से नहीं हो सकता। ऐसा किसने माना है? आचार्य शुक्ल ने माना है। भावों का बहुत उत्कृष्ट और उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता। कविता उनके श्रृंगारी है, पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुँचती, नीचे ही रह जाती है। ये भी किसने कहा है? आचार्य शुक्ल ने कहा है। वृंद का पूरा नाम क्या है? वृंदावन था। इनका जन्म मेड़वे में हुआ और इनके पिता का नाम श्री रूप था। वृंद के आश्रयदाता कौन थे? औरंगज़ेब तथा किशनगढ़ के महाराज जयसिंह थे। वृंद की प्रमुख रचनाओं की अगर बात करें तो इनकी जो प्रमुख रचनाएँ हैं वो कौन सी है? बारह मासा सोलह सौ अड़सठ में लिखी गई। इसमें किसका वर्णन है? बारह महीनों का वर्णन है। भाव पंचिका, पंचाशिका सोलह सौ छियासी में श्रृंगार के विभिन्न भावों का वर्णन यहाँ पर किया है। नयन पच्चीसी की अगर बात करें तो सोलह सौ छियासी में लिखी गई नेत्रों द्वारा प्रकट विभिन्न भावों का वर्णन इन्होंने किया है। उसके बाद है पवन पच्चीसी सोलह सौ इक्यानवे, षड ऋतु का छप्पे छंद में इन्होंने वर्णन किया है। उसके बाद श्रृंगार शिक्षा सोलह सौ इक्यानवे, आभूषण एवं श्रृंगार के साथ नायिकाओं का वर्णन इसमें किया गया है। यमक सतसई की अगर बात करें 1706 ईस्वी में लिखी गई 715 छंदों में यमक अलंकार का वर्णन यहाँ पर किया है। किसमें किया है? यमक सतसई से। नाम से स्पष्ट हो रहा है और किसकी रचना है? ये रचना वृंद की है। ये आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं। हिंदी के अन्य प्रमुख रीतिकालीन कवियों की रचनाओं की अगर बात करें तो उसमें रस निधि का स्थान भी अपना एक विशेष स्थान है। इनकी रचना रतन हजारा है, विष्णुपद कीर्तन है, कवित बारामासा, रस निधि सागर और हिंडोला इनकी प्रसिद्ध रचना है। नृप शंभू सिंह सोलंकी की बात करें तो नायिका भेद, नक्शिक और सात शतक इनकी प्रसिद्ध रचना है। नेवाज की शकुंतला नाटक एक प्रसिद्ध रचना है, पेपर में कई बार पूछ ली जाती है। कृष्ण कवि लाल की अगर बात करें तो बिहारी सतसई की टीका है, विदुर प्रजागर है। उसके बाद हठी जी की रचना भी महत्वपूर्ण है, जिसका नाम है श्री राधा सुधा शतक, जिसमें 103 छंद हैं। विक्रमादित्य की रचना है विक्रम सतसई, ब्रजलीला। राम सहाय भक्त की रचना है राम सतसई, वाणी भूषण, वृत्त तरंगणी और ककहारा। उसके बाद बेनी वाजपेयी की बात करें तो फुटकर छंद है। पजनेश की रचना है पजनेश प्रकाश, नक्शिक और मधुर प्रिया। राम सहाय भगत का ककहरा जायसी की अखरावट की शैली में लिखा गया। जायसी की अखरावट क्या है? ये एक तरह से शब्दकोश है। उसी प्रकार से राम सहाय की जो रचना है वो ककहरा भी इसी शैली में लिखी गई रचना है। तो ये हमारे रीति काल के जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं उनके बारे में आज हमने जाना। हम थोड़ा थोड़ा करके ये सिलेबस पूरा कर लेंगे। इसमें हम आदिकाल कर चुके हैं, भक्ति काल हम कर चुके हैं, अब हम रीति काल कर रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ आपके लिए, ये आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो। जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उनमें आप अच्छे से तैयारी कर पाओ, ऐसी मेरी कामना है। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल के साथ जुड़े रहें।